Hello to all my students, welcome back to your most favorite educational channel Magnet Brains. In this particular video हम कवर करने वाले हैं atmospheric refraction, यानी class 10th nso physics में Chapter 2 चल रहा है, human eye and the colourful world, यानी ये सुंदर सी जो दुनिया आपको दिख रही है रंग बिरंगी, इसके कॉन्सेप्ट्स पिछले देख लिए थे। अब इस पर्टिकुलर वीडियो में आप देखोगे एटमॉस्फेयर में, यानी नॉर्मली या नेचुरली जो हम बात करते हैं, रिफ्रैक्शन कैसे हो रहा है। यानी आप कहते हो जो स्टार्स ट्विंकल करते हैं, बचपन में एक पोएम पढ़ी थी ट्विंकल ट्विंकल लिटिल स्टार, तो ट्विंकल ट्विंकल क्यों कहते हो भाई, ये ट्विंकल कैसे करते हैं? सनराइज, सनसेट, इन्हीं सबसे रिलेटेड बहुत ही मज़ेदार फिनोमिना है। सो वीडियो के एंड तक बने रहना ताकि आपके सारे डाउट्स जो हैं क्लियर हो जाएं। This is your physics mentor Palak Rakhyani from Magnet Brains, जहां आपको मिलती है 100% फ्री एजुकेशन केजी से लेके 12 तक, olympiads and competitives. So let's start without wasting any time. Atmospheric refraction बोलने से पहले भाई, क्योंकि अब नया लेक्चर है, नई कहानी है, तो रिकॉल करवा देती हूँ बेटा रिफ्रैक्शन क्या होता है। पहला लाइट चैप्टर तो अच्छे से पढ़ चुके हो, मेरे साथ ही रिफ्लेक्शन रिफ्रैक्शन सब देख दिया। अब रिफ्रैक्शन वर्ड का मतलब क्या है? इस वर्ड का हम बेसिक मतलब लें तो बेंडिंग ऑफ लाइट। बेंडिंग यानी क्या? लाइट का टेढ़ा हो जाना। कब टेढ़ी होगी? ऐसे ही थोड़ी ना बेचारी चलते हुए टेढ़ी हो गई हूँ, हैं, ऐसे चल रहे हैं और ऐसे फिसल गया पैर उसका, टेढ़ी हो गई। ऐसा नहीं होता है। लाइट कब होगी बेंड? जब वो एक मीडियम से दूसरे मीडियम जा रही हो और उस मीडियम में फर्क क्या हो? डेंसिटी का, यानी रेयरर टू डेंसर गई, डेंसर टू रेयरर। और आसान भाषा में बोलूँ, हवा से पानी, पानी से हवा, हवा से ग्लास, ग्लास से पानी, कहीं भी जो है ट्रांसपेरेंट मीडियम में ट्रैवल करें विच हैव डिफरेंट डेंसिटीज, तब लाइट टेंड्स टू बेंड। अब इस बेंडिंग पे भी हमने सारे लॉज पढ़े हैं कि नॉर्मल के अवे जाएगी, टूवर्ड्स जाएगी, तो वो आप जाके रिकॉल कर सकते हो। इस पर्टिकुलर सेशन में रिफ्रैक्शन तो ठीक है भाई, अब लगता है ना कि यार इतनी पढ़ाई करते तो हैं, नेचुरल और नॉर्मल लाइफ में अप्लाई कहाँ होती है मैम, ये भी बताओ, इतना पढ़ाते क्यों हो? बच्चे बोलते हैं कि मैथ्स के फॉर्मूला कब आएंगे जीवन में काम, अरे आते हैं, ऐसी बात नहीं है। अलग नज़रिए से देखो, रिफ्रैक्शन बोल तो दिया, फिनोमिना पढ़ा दिया, अब देखो ये सब चीज़ें पता है हम पढ़ाते कैसे हैं। ऐसा नहीं है कि हमने चीज़ें बनाई हैं उसके बाद हो रही हैं, ओ भाई ये नॉर्मली हो रही हैं एनवायरनमेंट में। ये तो साइंटिस्ट्स हैं जिन्होंने स्टडी करके इसको डाला है इन किताबों में, समझ रहे हो कि नहीं? ये फिनोमिना होते आए हैं जब से जीवन है, है ना, इन्फिनाइट लाइफ से, तब से ये होता आ रहा है। ये हमने स्टडी करके डाला है। तो आप ये मत समझो कि हमने पहले रिफ्रैक्शन बोला फिनोमिना तब जाके जो है ये अर्थ दिखा रहा है। सन कहता है भाई ओ ये सब हम पहले से ही कर रहे हैं ना, सन, स्टार्स, प्लैनेट्स, ये सब हम पहले ही कर रहे हैं। तो atmospheric refraction में होता क्या है, बात मेरी समझो। Atmospheric refraction is the phenomena of bending of light on passing through the earth's atmosphere. आपको पता है जब हम मून की बात करते हैं या स्पेस की बात करते हैं वहाँ पे कितना डिफरेंस आ जाता है। क्यों? क्योंकि हमारे पास एक बहुत ही बेहतरीन कवरिंग है, बोलते हैं ना चादर, एक बहुत ही बेहतरीन ब्लैंकेट है। किसकी ब्लैंकेट? एटमॉस्फेयर की। लेयर्स ऑफ एटमॉस्फेयर आप शायद सिक्स सेवन स्टैंडर्ड से पढ़ते ही आ रहे हो या उससे पहले ही ज्योग्राफी में जो है ना मेजर फाइव लेयर्स पढ़ते हो, और बाकी सेवरल भी हैं उनके पार्ट्स, लेकिन main five layers of atmosphere पढ़ते हो। तो क्लास शुरू हो गई है, बिल्कुल आलस नहीं दिखाना। कमेंट सेक्शन में बताओ मुझे फाइव लेयर्स ऑफ बेसिक जो लेयर्स होती है एटमॉस्फेयर, उनके नाम किस किस को याद हैं, है ना। पीछे कॉपी या गूगल पे मत जाना, कि जितने याद हो नाम उतने बता दो मुझे। तो अब ये लेयर्स के नाम भाई पूछ क्यों रही हूँ, क्योंकि इतनी सारी लेयर्स हैं बेटा, अलग अलग नाम क्यों होंगे सबके, हैं। जैसे मेरा नाम पलक है, मेरे किसी स्टूडेंट का नाम होगा अंजलि होगा, प्रणय होगा, कुछ भी होगा, मतलब बहुत सारे नाम होंगे, है ना। कुछ कुछ नाम जो मैं देखती हूँ वो बता रही हूँ। तो अब इन सभी नाम अलग क्यों है यार, एक ही नाम रख देते हम सबके हैं। जैसे चाइना में लोग नहीं दिखते, चाइनीज एक ही जैसे सब हैं, एक ही नाम रख दो। पर हम तो यार इंडियंस तो एकदम सब अलग अलग दिखते हैं, अलग अलग नाम है। वैसे ही एटमॉस्फेयर की लेयर के नाम अलग क्यों है, क्योंकि यार डेंसिटी अलग है। एक तो पोजीशन तो अलग है ही भाई, नीचे से ऊपर जा रही है, और दूसरी डेंसिटी अलग है। अब रिफ्रैक्शन की पूरी कहानी बेस्ड है ऑप्टिकल डेंसिटी पे। सो थोड़ा अगर अपना दिमाग का इस्तेमाल करोगे तो एक चीज़ पता चलेगी। यहाँ पे अपन बना के देखते हैं, ये जो है हमारा अर्थ बनाया है ना, मान लो कि ये अर्थ है, ठीक है। अब अर्थ को सराउंड करती हुई कितनी सारी लेयर्स ऑफ एटमॉस्फेयर है, यानी आप यूजुअली अर्थ देखते हो ना तो उसके बाहर तक भी ऐसा कुछ आपको देखने को मिलता है। कैसा नज़ारा, थोड़ा अपन लेयर्स के हिसाब से इसको ऐसा बना देते हैं। देखो ऐसा अर्थ दिखता है और बाहर ऐसे लेयर सराउंड कर रही होती है उसे। ये काय की लेयर है बेटा, ये पूरी लेयर्स जो है ना एटमॉस्फेयर की है। और बना दूं मैं जितनी बना दूं उतनी कम है। ये सारी लेयर ऐसे अर्थ के बाहर तक दिख रही होती है। ये क्या है, ये अर्थ हमारा खत्म नहीं होता है। बोलता है ना कि मतलब अ, इंसान बैठा हुआ है, किसी सीट पे बैठ जाते हैं और हमारी दोस्त आने वाली हो तो उसकी सीट कैसे बजाते हो, बहुत चालाक हो है ना, बिल्कुल ऐसे फैल वैल के हाथ पैर रख के बैग वैग रख दिया, फिर दोस्त आती है तो हटा लेते हो, करते हो कि नहीं, बस बस में सीट बचानी है तो। तो वैसे ही यहाँ पे अर्थ तो यहीं तक है, लेकिन एटमॉस्फेयर ऐसा फैला फैला आपको दिखेगा बाहर। तो यही सब क्या होती है, लेयर्स ऑफ एटमॉस्फेयर। अब थोड़ा क्या लगाओ कॉमन सेंस कि ये मान लो सन से लाइट की रेज आ रही हैं, तो बेटा मेरे ये एटमॉस्फेयर है कि नहीं, एक लेयर नहीं पांच तो चलो मैं मेजर बता रही हूँ, उसके बाद भी उनमें भी कितनी सब लेयर्स हैं, एस यू बी सब बोल रही हूँ, उसके अंदर भी कंपोनेंट्स है कि नहीं। तो कितनी बार लाइट जो है रिफ्रैक्ट होती हुई आएगी, सोचा है कभी?
ऐसी सीधी की सीधी तो नहीं आ गई। इतनी लेयर्स में कितनी बार atmospheric refraction होगा कि नहीं? तो ये जो आप फिनोमेना देखोगे ना, ट्विंकलिंग ट्विंकलिंग ऑफ स्टार्स देखोगे, सनराइज और सनसेट, ये सब डिलेड वाले फिनोमेना देखोगे। जब सन सनसेट होता है तो चपटा क्यों हो जाता है? अगर किसी ने सनसेट देखा हो तो पता होगा। अगर लेके आए या बीच के वहाँ पे बैठ के अभी सनसेट देखोगे ना, तो ऐसे जब सन जा रहा होता है तो ऐसा लगता है पतला ऐसा ऐसा हो गया, चपटा फ्लैट जैसा जाते टाइम। तो ये सब फिनोमेना किस वजह से होते हैं, वो सब है atmospheric refraction. बताना ये चाह रही हूँ कि जब पता है इतनी सारे एटमॉस्फेयर की लेयर्स हैं तो ऑफकोर्स बहुत बार क्या होगा यहाँ पे रिफ्रैक्शन। यही लाइन बता रही है भाई। As we move above the surface of the earth, density goes on decreasing. एक ही बात है, ऊपर जाते जाओगे डेंसिटी कम होगी, जैसे ही अर्थ के सरफेस के अंदर आते जाओगे, जैसे मान लो कि ये अर्थ का सरफेस है, ठीक है, यहाँ से अंदर आते जा रहे हो आते जा रहे हो, अंदर जैसे ही आते जा रहे हो डेंसिटी क्या है बेटा, बढ़ती जा रही है। डेंसिटी क्या बढ़ती जा रही है। बाहर जाते जाओगे तो डेंसिटी कम होती जाएगी। क्यों? जैसे ही स्पेस में पहुँचते हैं कैसे एटमॉस्फेयर रहता ही नहीं है। क्यों कहते हैं स्पेस एकदम ब्लैक होता है, ब्लैक होल ब्लैक होता है, ये सब क्यों? पहले ही पिछले सेशंस मैंने भी एक बात कही थी, व्हाइट एंड ब्लैक कोई कलर ही नहीं होते हैं। अगर ये बोल दूं बिल्कुल एकदम चढ़ जाओगे मुझ पर, मैम कैसी बात कर रहे हो यार, आपने जो कलर पहन रखा है ब्लैक, ये अपने आप में कलर नहीं होते हैं। जैसे व्हाइट सेवन कलर से मिलके बनता है, ब्लैक कब होता है? जब कोई कलर नहीं दिखे, जब लाइट एंटर नहीं करे। जैसे अभी सेशन देख रहे हो, आंखें बंद कर लो जरा अपनी, जो है अपनी आंखें बंद कर लो, क्या दिख रहा है? बोलोगे मैम ब्लैक, काला काला दिख रहा है। ब्लू क्यों नहीं दिख रहा भाई? ग्रीन भी तो दिख सकता है, पिंक भी, कुछ और भी दिख सकता है, ब्लैक ही क्यों दिख रहा है? तो ऐसा नहीं है कि ब्लैक खुद से आके दिखा, बाकी कलर्स की एब्सेंस में, यानी लाइट की एब्सेंस में ब्लैक दिखता है, समझ रहे हो? यानी बोलते हैं ना मुर्गी पहले आई अंडा पहले आया, तो यानी पहले क्या फिनोमिना हुआ, बाकी कलर्स नहीं दिखे, उसके बाद जो है आपको और क्या बचा हुआ दिखा, ब्लैक। ये बात समझे? So therefore upper layers of Earth's atmosphere are rarer compared to the lower layers of rare नहीं layers of Earth's atmosphere है। बोलो मैम टंग ट्विस्टर हो गया। चलिए तो कहाँ थे हम? लेयर्स पे थे भाई। तो जैसे ही अपर लेयर्स कैसी हैं बेटा, रेयरर है, जैसे ही अंदर जाते जाओगे डेंसर होती जाएंगी। मतलब सनलाइट आ रही है, रिफ्रैक्शन हुआ, यहाँ मुड़ी यहाँ मुड़ी, ऐसा लग रहा है ना डांस करते हुए आ रही है लाइट्स, है ना, कैसे रिफ्रैक्ट होती हुई आएंगी। बेसिक चीज समझ आई कि पूरे सेशन में आप आगे क्या देखने वाले हो, ठीक है। चलिए आगे आते हैं। Further local conditions like temperature etcetera also affect the optical density of Earth's atmosphere. अब अर्थ्स एटमॉस्फेयर में भी क्या बात है, क्योंकि अलग-अलग जगह अलग-अलग चीज़ें होती रहती हैं भाई। जैसे इंडिया में हम दिवाली भी बनाते हैं, इतना पोल्यूशन कर देते हैं एटमॉस्फेयर की लेयर में, सारी चीज़ें ऊपर चली जाती हैं, या कभी टेम्परेचर कम ज़्यादा होता है, तो इन सब चीज़ों से भी एटमॉस्फेयर की लेयर कहीं ना कहीं इफेक्ट होती जाती है। तो जितने फिनोमिनाज हमें देखने को मिलते हैं कहीं ना कहीं उनमें चेंजेस आते रहते हैं। Light coming from stars and entering Earth's atmosphere passes from rarer to denser. Thus it suffers multiple refraction before reaching the surface on the earth. यानी सरफेस तक पहुंचने तक, मतलब बोलो मैम अभी तक हम भ्रम में जी रहे थे। एक बात तो ये कही जाती है ना कि वही बात माना करो जो आपको अपनी आंखों से दिखी है, है कि नहीं? इंसान कहता है ना किसी और की सुनी सुनाई बातें मत मानो, ठीक है, नहीं मानते हैं। आंखों देखी बात है यार, ये तो आंखों देखी बात बोलते मैम सनलाइट देख रहे हैं, आंखों देखी येलोइश ऑरेंजिश दिख रही है, आपने कह दिया वाइट लाइट है, मतलब आंखों का देखा हुआ भी नहीं मानो। दिस इज बेसिकली साइंस, यानी यही जो है आप atmospheric refraction समझोगे, इसमें लेयर्स ऑफ एटमॉस्फेयर से लाइट बेंड बेंड यानी डांस करती हुई आ रही है। This is called atmospheric refraction. Some of the phenomena based on atmospheric refraction and total internal reflection of light are discussed here briefly. यानी कुछ phenomena atmospheric refraction और TIR, ये phenomena हम देख चुके हैं ऑलरेडी। कहाँ देखा है? Refraction and related concepts में। तो पढ़ना हो डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट की लिंक है, तब देख लेना बाद में। टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन क्या होता है, ये रिफ्रैक्शन में क्यों पढ़ा जाता है? बिकॉज इसमें क्या होता है, एक ट्रांसपेरेंट मीडिया में जब क्रिटिकल एंगल से ज़्यादा एंगल होता है तो लाइट पता है पूरी ही रिफ्लेक्ट हो जाती है। यानी पानी से कभी सोचा है लाइट रिफ्लेक्ट हो पर होती है कब, किस केस में? जब क्रिटिकल एंगल से ज़्यादा हो जाएगा एंगल ऑफ इंसिडेंस। तो ये पूरा केस आप स्टडी कर सकते हो। चलिए let's begin with number one and सबसे interesting phenomena, that is twinkling of stars. तो इतनी सारी पोएम्स पढ़ी हैं बचपन से, स्टार्स ट्विंकल क्यों करते हैं? यानी कभी सोचा है कि जैसे मान लो यहाँ पे लाइट है, है ना, यहाँ मैंने बंद करी चालू करी बंद करी चालू करी, वो ट्विंकल कर रही है, ठीक है, पर थोड़ा दिमाग लगाओ यार, स्टार्स में कौन सा बटन है, हैं? बार बार ये बटन बंद चालू बंद चालू कर रहे हैं, या फिर ऐसे वहाँ जाते हैं पार्टीज वगैरह में डिस्को की लाइट्स हैं बंद चालू हो रही हैं बिल्कुल ही, तो स्टार्स ऐसा कैसे कर सकते हैं? इनके पास तो कोई ऐसा स्विच है, ऐसा बटन नहीं है। तो यानी इनका नेचुरल फिनोमिना है क्या? क्या ये अपने अंदर से लाइट चालू कर रहे हैं बंद कर रहे हैं? हाउ इज दैट हैपनिंग, ये समझो। Twinkling of stars, light emitted by stars passes through the atmosphere of the earth before reaching our eyes. क्या बोला जा रहा है? लाइट जो स्टार्स, अब ये पता है, इतना डिफरेंस तो पता होगा स्टार्स की भैया बिल्कुल खुद की लाइट होती है, तो इनकी लाइट जो अर्थ पे आने से पहले किससे होती हुई जाएगी? बोलते हैं ना कि अगर यहाँ से निकलना है तो मेरी लाश से होते हुए जाए। अरे एक डायलॉग है मूवी का, यहाँ से निकलना है तो, तो अर्थ पे आने से पहले एटमॉस्फेयर खड़ा खड़ा रहता है, एटमॉस्फेयर सबको कहता है अर्थ तक जाना हो तो मुझसे होते हुए जाओ। तो सिमिलर फिनोमेना है, इसको अपन बना के देखते हैं, आ जाओ एक बना लेते हैं हम अर्थ, ठीक है, ये हो गया हमारा अर्थ, ठीक है, बढ़िया, चलो अर्थ हो गया। अब इसको मैं लिख भी देती हूँ अर्थ है, मानोगे नहीं, नहीं तो बोलोगे मैम टू डी डायग्राम है, अर्थ कैसे है, ये तो कोई गोला है, ये अर्थ है। अब क्या समझना है इसमें, देखो स्टार्स फॉर इंस्टेंस मैं यहाँ ले लेती हूँ, है ना, यहाँ पे एक स्टार है, स्टार का कलर क्या बनाया जाए, थोड़ा ब्राइट कलर ले लेते हैं, पर ये ब्राइट नहीं है, ठीक है। समझ जाओ कि ये क्या है, एक स्टार है, ये एक स्टार है। अब स्टार से लाइट जब बेटा आएगी अर्थ तक, तो कौन खड़ा हो जाता है बीच में, है ना, बोलता है अर्थ तक जाना है तो मुझसे होते हुए जाना। कौन बोलता है ये? ये एटमॉस्फेयर की लेयर कहती है कि भैया तुमको अर्थ तक जाना है तो मुझसे होते हुए जाओ। ये और भी मैंने ऐसे डिफाइन करके लेयर्स बना दी। तो कहते हैं ठीक है यार, अब तुम इतना कह ही रहे हो तो ठीक है। यहाँ से लाइट आ रही है, यहाँ से जो है लाइट आ रही है, ऐसे बनाती हूँ कि दिखे आप लोगों को, ठीक है। यहाँ से लाइट आई भाई, incident ray. Now what will happen, ये लेयर्स ऑफ एटमॉस्फेयर है, मैंने तो अभी सिंपली दो बनाई है बेटा, कितनी सारी लेयर्स होंगी, सबकी अलग अलग डेंसिटीज होंगी, है कि नहीं। तो यहाँ पे मतलब कितनी बार आप समझो, कितनी बार समझो रिफ्रैक्शन हो रहा है, लाइट बेंड कर रही है। अब इतना समझो, बोलो मैम इंसान बना दो एक, मान लो यहाँ पे कोई खड़ा है, है ना, कोई लड़का खड़ा है जिसका नाम है राजू, वो यहाँ पे खड़ा है भाई, है ना, वो बढ़िया देख रहा है सितारों को, रात हुई है, छत पे गया, मैं तारे देखने जाता हूँ, ठीक है भाई, तो इसकी आंखें हैं यहाँ पे मान लो। अब यहाँ पे स्टार है और स्टार की लाइट ऐसे जा रही है, इंसिडेंट रे आई, इंसिडेंट रे जो है यहाँ पे आई है। पर मुझे एक बात बताओ, क्या ये सीधी की सीधी चली जाएगी? बिल्कुल बोलोगे नहीं मैम, क्यों? बिकॉज एटमॉस्फेयर है, एटमॉस्फेयर है तो रिफ्रैक्शन जरूर होगा, रिफ्रैक्शन होगा तो लाइट की रे क्या हो जाएगी, यहाँ तक आई थी, ये जो है मान लो ऐसे बेंड हो गई थोड़ी, और अपन अगर इसको सही से बताएं, बिल्कुल बेंड करके बताऊं तो देखो यहाँ आई और ये यहाँ आके ऐसे क्या हो गई, बेंड हो गई। दो तीन बार मान लो इसका रिफ्रैक्शन हुआ है, ठीक है, दो तीन बार रिफ्रैक्शन हुआ यहाँ पे आके, दो तीन तो ऐसे ही बोल रही हूँ, बहुत बार मान लो, बहुत बार हंड्रेड ऑफ टाइम रिफ्रैक्शन हुआ, यहाँ पे आई। तो अब अगर ये धंधा देखेगा तो इसको तो लगेगा यार पीछे ड्रॉ कर लो तो स्टार तो यहाँ है, ये तो इस भ्रम में जी रहा है कि स्टार तो यहाँ है, क्योंकि देखो ना रिफ्रैक्टेड रे कहाँ गई, उसको पीछे की तरफ एक्सटेंड करो तो उसको लग रहा है कि स्टार यहाँ पे है। तो स्टार की रियल पोजीशन क्या है भाई? रियल पोजीशन स्टार तो यहाँ है, रियल पोजीशन तो बेटा यहाँ है, लेकिन अपेरेंट पोजीशन कहाँ है? ये रही। अपेरेंट पोजीशन कहाँ है? ये रही। समझे कि नहीं? तो ये रिफ्रैक्शन का फिनोमिना है, थोड़ी थोड़ी बेंडिंग ऐसे बेसिकली आपको दिखाया जाता है, समझ गए? अब बोलो मैम ये तो आपने बताया अपेरेंट पोजीशन है, ट्विंकल तो बताया ही नहीं आपने, ट्विंकल ट्विंकल लिटिल स्टार भाई वो कैसे हो रहा है, तो समझो मेरी बात। ये एक बार रिफ्रैक्शन हुआ मान लिया, हाँ कि ना, मान गए, ठीक है। अब देखो हो क्या रहा है, ऐसा तो नहीं है राजू जो ऑब्जर्व कर रहा है और धरती जो है कहती है चलो मैं थोड़ी देर घूमना रुक जाती हूँ, है अर्थ कहता है कि मैं थोड़ी देर घूमना रुक जाता हूँ। क्यों? क्योंकि अभी राजू भाई जो हैं वो देख रहे हैं स्टार को, तो मैं रुक जाता हूँ। ऐसा तो नहीं है, दुनिया चलती ही रहेगी, होता है ना द शो मस्ट गो ऑन। तो वैसा ही आप लोग के लिए भी लाइफ लेसन है, लाइफ में कुछ भी हो द शो मस्ट गो ऑन, है ना। कभी भी चिंता मत किया करो या किसी भी चीज़ की वरी या वहीं अटक मत जाया करो।
गो ऑन। तो वैसे ही अर्थ जो है वो नहीं रुकेगा कि राजू स्टार देख रहा है, जो भी देख रहा है, मैं तो भाई घूमता रहूंगा। अर्थ तो घूम ही रहा है, अर्थ रोटेट कर रहा है और उससे ज़्यादा स्पीड से रोटेट कर रहा है उसका एटमॉस्फेयर, क्योंकि हवा है, हवा तो सबसे पहले दौड़ती हुई चली जाती है, मैं तो हल्की हूँ, मैं पहले निकल जाऊंगी, तो एटमॉस्फेयर भी घूम रहा है। तो मेरी बात तो समझो बेटा, पहले तो रिफ्रैक्शन हो ही रहा था, तो अपेरेंट पोजीशन पहले ही उसको सही जगह नहीं दिख रही थी स्टार की, अपेरेंट पोजीशन। अब अर्थ घूम रहा है यानी एटमॉस्फेयर फिर टेढ़ा होता जा रहा है, एटमॉस्फेयर बड़ा यानी रिफ्रैक्शन फिर से हो गया, समझ रहे हो कि नहीं? यानी एक बार तो रिफ्रैक्शन हो गया, अब अर्थ की लेयर घूमती ही जा रही है, घूमी एक बार घूम गई तो फिर से इसकी जो लाइट आ रही है ये किसी और जगह पे पड़ी है ना, ये मान लो यहाँ पड़ी तो इसको यहाँ दिखने लगी, तो इसको स्टार की पोजीशन अब कुछ यहाँ दिखी। अरे एक बार थोड़ी ना, हजारों बार होता गया, घूमा, फिर ये ऐसा पड़ा तो इसको स्टार की पोजीशन ऐसी दिखी, फिर स्टार यहाँ दिखा। मतलब बार बार, सबसे पहली बात रियल तो भूल ही जाओ, रियल तो पोजीशन दिख नहीं रही है, अपेरेंट दिख रही थी उसकी भी पोजीशन बदलती जा रही है, नहीं तो यहाँ यहाँ यहाँ। तो जब रात में देखते हो टिम टिमाता हुआ तारा है ना, वही तारे जिनमें हम कहते हैं कि you know वो रही मेरी पर नानी पर दादी, ऐसे बोलते हैं नहीं देख के, बोलो मैम हम समझते थे कि वो वहाँ है, वो एक्चुअल में तो वहाँ है ही नहीं। अपेरेंट पोजीशन तो है, एंड ट्विंकलिंग ऑफ स्टार्स में क्या हो जाता है, अपेरेंट पोजीशन भी बदलने लगती है भाई। तो ये चेंज होती है ना अपेरेंट पोजीशन, पहले ये, फिर ये, फिर ये, फिर ये, ऐसे चेंज करते जाओगे तो क्या होता है, वो ट्विंकल जैसा इफेक्ट देती है कि भैया लाइट बंद चालू बंद चालू बंद चालू हो रही है। Is it clear और नॉट? फिनोमिना समझे? सबसे पहले क्या समझना था, रियल और अपेरेंट पोजीशन को। उसके बाद क्या समझे कि भाई जो भी हो जाए, दुनिया इधर की इधर हो, धरती को तो घूमना है, वो घूम रही है, उससे तेज एटमॉस्फेयर घूम रहा है, और जो है इसी फिनोमिना से रिफ्रैक्शन और बार होता गया तो अपेरेंट पोजीशन चेंज हुई। उसी की वजह से ये जो राजू भाई हैं इनको क्या दिख रहा है, ट्विंकलिंग ऑफ स्टार्स का फिनोमिना। और यही नहीं, यानी हम सबको भी जो स्टार्स ट्विंकल करते हुए दिखते हैं, this is because of the same thing. I hope ये बात क्लियर हुई है। तो थ्योरी पढ़ लेते हैं इसकी। ओके, तो लैंग्वेज क्या है भाई इसकी? Light emitted by stars passing through the atmosphere of the earth before reaching our eyes, यानी हमारी आंखों तक पहुंचने से पहले किससे होती हुई आती है, एटमॉस्फेयर पे। The atmosphere of the earth is not uniform but consist of many layers of different densities. Uniform, ये वर्ड आपने कब सुना होगा, जब स्कूल की यूनिफॉर्म पहनते हो। तो स्कूल की यूनिफॉर्म को यूनिफॉर्म क्यों कहा जाता है? क्योंकि सब एक से दिखते हो, सारे बच्चे हरी ड्रेस है तो सब हरे हरे दिख रहे हो, है ब्लू ड्रेस है तो एक सी क्यों, ताकि एक जो है ना डिसिप्लिन बना रहे। तो वैसे ही यूनिफॉर्म का मतलब क्या होता है, एक सी चीज़ कोई भी है कि नहीं, यानी जैसे Magnet Brains पे आपको एक सी यूनिफॉर्म यानी बहुत ही बेहतरीन लेक्चर्स हैं तो बेहतरीन ही मिल रहे हैं, है ना। और मैम आपने तारीफ भी कर ली अपनी, ठीक है। तो यूनिफॉर्म नहीं है एटमॉस्फेयर की लेयर, मतलब क्या, डेंसिटी सबकी अलग अलग है। ऐसा नहीं है कि स्ट्रेटोस्फेयर का है कि मैं मीजोस्फेयर जैसी हूँ, नहीं, सब अलग अलग हैं। और ये किसके नाम लिए मैंने, लेयर के नाम थे, जिसका कमेंट सेक्शन में नाम आपने बता दिए होंगे, ठीक है भाई। Layers close to the surface of the earth are optically denser, clearly बता दिया था।
जैसे जैसे अर्थ के अंदर जाओ आते जाओगे डेंसिटी बढ़ती जाएगी। As we go higher and higher density and refractive index decreases. वही बात कर रहे हैं। As the light from a star enters the uppermost layer of the atmosphere, it bends towards the normal as it enters the next layer. यानी वो बेचारी को बोलते हैं ना कि कितना सहना पड़ रहा है यार, एक लेयर में आई फिर बेंड करी, फिर दूसरी लेयर की डेंसिटी अलग, फिर बेंड करी, बेंड करती ही जा रही है लेयर। चलिए एक और बात मैं आपको बता देती हूँ, आगे बताऊंगी, पहले इस फिनोमिना को जो है ख़त्म करते हैं। ये जो है यही बात मैंने आपको बताई, मान लो ये रात में राजू है, देखो राजू दिख भी गया आज, ये लो खड़ा है मस्त नाइट सूट पहन के, सितारे देखने के लिए खड़ा था। अब स्टार एक्चुअल में तो यहाँ है, लेकिन ये बेचारा जो है बुद्धू बन जाता है। क्यों? क्योंकि एटमॉस्फेयर से जब आई लाइट तो वो जो है कैसी आ गई, अपेरेंट, यानी रिफ्रैक्ट होके आपको क्या पोजीशन दिखी स्टार की, अपेरेंट पोजीशन। अपेरेंट यानी एक्चुअल में वहां है नहीं लेकिन दिखाई पड़ता है। ओके चलिए, तो ये बात समझ आई कि नहीं ट्विंकलिंग ऑफ स्टार्स की जो पीछे मैंने आपको बताया था। अब एक डू you know fact है, ये सोच रहे होगे कि मैम स्टार्स तो ट्विंकल करते हैं, ठीक है, प्लैनेट में क्या दिक्कत है, प्लैनेट क्यों नहीं ट्विंकल करते यार? तो प्लैनेट की प्रॉब्लम समझो क्या है। सवाल बिल्कुल आएगा, सन है, प्लैनेट है, स्टार्स है, सब है, तो उसमें सिर्फ स्टार्स क्यों ट्विंकल करें यार, एटमॉस्फेयर तो हमारा अभी भी है, प्लैनेट भी है, तो क्यों नहीं करते? बात सिर्फ इतनी सी है कि बेटा प्लैनेट्स जो है ना वो इतनी दूर नहीं होते। ये जो स्टार है ना ये मतलब सिर्फ अपनी गैलेक्सी नहीं है, है ना। ये जो हम इतना सोचते हैं ना कि हमारी लाइफ में इतनी प्रॉब्लम्स है ये सब है, ओ भैया हमारे जितने कितने ऐसे हैं और गैलेक्सीज हैं, तो हम तो इतना सा हिस्सा है। अब उसमें भी ये जो स्टार्स होंगे ये मान लो किसी और गैलेक्सी के बहुत दूर दूर डिस्टेंसेस पे हैं, दूर दूर लाइट ईयर्स पे। On the other hand planets comparatively earth के पास होते हैं, जो दिखते हैं वो अर्थ के पास होते हैं। तो जब वो पास होते हैं ना तो उनकी लाइट की इंटेंसिटी जो होती है बहुत ही ज़्यादा होती है। बेटा पास से लाइट आएगी तो इंटेंसिटी ज़्यादा, दूर से तो इंटेंसिटी कम। इंटेंसिटी इतनी ज़्यादा होती है तो क्या हो जाता है, ये जो वेरिएशन आता है ना ब्राइटनेस का, उसमें पता ही नहीं चलता है कि इतना वेरिएशन आ रहा है, क्योंकि पास में है एकदम ब्राइट लाइट है, तो वेरिएशन यानी अलग-अलग नहीं समझ आएगा कैसे आ रही है। तो तभी जो है इतना आपको atmospheric refraction नहीं दिख पाता है, उसी के कारण जो है ये ट्विंकल करते हुए नजर नहीं आते हैं। क्या बात लिखी है इंग्लिश में एक बार पढ़ लेते हैं अपन। Planets do not twinkle because planets are very close to the earth as compared to the stars. So the intensity of light we receive from the planets is very large. Therefore, the variation in the brightness of the planets is not detected. Is it clear?
ये डायग्राम से भी समझ आ गया। अब आते हैं हमारे नेक्स्ट कॉन्सेप्ट पे, atmospheric refraction पे ही बेस्ड है, advanced sunrise and delayed sunset. अब सोच रहे हो मैम ये क्या बात है, चलिए तो उससे पहले मैं समझाती हूँ सनराइज क्या होता है। I hope सभी को पता है सूरज का उगना, कहते हैं ना सूरज उगा है, सनराइज हुआ है, उठ जाओ बेटा टाइम पे। और एक होता है सनसेट, वही ब्यूटीफुल सनसेट जो हम देखने जाते हैं पहाड़ों पे, बीचेस पे, है ना, सूरज जो है नीचे जाता है। तो इसमें ये दो वर्ड कौन से लगा दिए, एडवांस्ड। एडवांस यानी क्या, कोई चीज़ जल्दी हो गई टाइम से पहले, और डिलेड यानी क्या, टाइम के बाद। तो आपको मैं अभी एक बात बताऊंगी जिसको सुन के ना बिल्कुल सर खुजाने लगोगे, यार मैम सही बताओ ऐसा हो रहा है रोज़ हमारे साथ। तो पता है क्या, आपके जीवन में जो आप नींद करते हो उसके चार मिनट जो है ना, चार मिनट रोज़ एक्स्ट्रा है, यानी आपको चार मिनट ज़्यादा जगना पड़ रहा है, चार मिनट की नींद हो जाती है आपकी। बोलो मैम कैसी बात कर रहे हो, चार मिनट वो भी डेली, तो कैलकुलेट करो साल भर की कहानी क्या होगी। Advance sunrise and delayed sunset का कॉन्सेप्ट मैं बता देती हूँ क्या है। यानी हमें जब लगता है कि सूरज उग गया है, मान लो सुबह बढ़िया जो है आप उठ के जा रहे हो, है ना, तय किया है, मम्मी को बोला है मैं रोज सुबह जल्दी उठूंगा या उठूंगी, ठीक है, और बढ़िया ऊपर जाके सूर्यदेव को ऐसे नमस्कार करूंगी, है ना, योगा वोगा करेंगे, ठीक है। तो अपन गए सुबह, मान लो हम जो है चले गए फाइव, फाइव ट्वेंटी फोर पे चले गए, बढ़िया गए हैं, देख रहे हैं सूरज उगेगा भाई, देखा फाइव ट्वेंटी फोर पे गए तो सूरज उग गया है। हमें क्या लगा सूरज उग गया है, पर आपको पता है क्या, वो एक्चुअल में नहीं उगा है। आपके दिल के अरमानों पे पानी फेंक दूंगी, आपको लग रहा है मैं उठ गया, सूरज भी उग गया है कि नहीं फाइव ट्वेंटी फोर पे, लेकिन ये एडवांस्ड सनराइज है। दो मिनट पहले ही आपको लग रहा है कि सूरज उग चुका है, बल्कि एक्चुअल में तो वो कब उगेगा, फाइव ट्वेंटी सिक्स पे। कैसी बात कर रहे हो मैम, मतलब वो दो मिनट की नींद चली गई, यार दो मिनट और सो लेते ना, क्योंकि बोलोगे मैम सिर्फ दो मिनट, तो आपको भी पता है, हैं, जब सुबह उठते हो तो दो क्या एक मिनट की नींद भी कितनी प्यारी होती है, दो मिनट और सो लें भाई, तो वो दो मिनट की नींद तो यहाँ गई। एडवांस सनराइज क्या चलेगी कहानी वो बताऊंगी, पर पहले समझो होने क्या वाला है। एक तो ये चीज़। अब डिलेड सनसेट क्या होता है, पहाड़ों पे गए हो बढ़िया बैठने, कितनी मूवीज वगैरह में भी देखते हो, बैठ जाते हैं पहाड़ पे सनसेट देखने के लिए, सुंदर सा सनसेट। तो अब सनसेट के टाइम क्या होता है, सनसेट जो है डिले हो जाता है, यानी सन जो है आ भी दो मिनट पहले गया और जाने में भी दो मिनट लेट करता है। तो कैसे सनसेट, फॉर इंस्टेंस मान लो एग्जाम्पल ले लेते हैं, छः बजे होने वाला है सनसेट, ठीक है, छः बजे, छः बजे आपको दिख रहा है कि सनसेट हो गया भाई, सन जो है चला गया नीचे, सेट हो गया। लेकिन, लेकिन आपको पता है क्या, आपको दिखता रहेगा सनसेट दो मिनट और तक। यानी क्या, एक्चुअल में तो सन ने कहा मैं जा रहा हूँ, बाय, मैं चला गया, वो चला ही गया, लेकिन आपको अभी भी वो दिख रहा है। होता है कि नहीं कि घर में जब आ, कोई आया होता है या कोई कजन्स आए होते हैं, वो चले भी जाते हैं, फिर भी आपको लगता है यार वो तो यहीं है अभी, ऐसा होता है कि नहीं? तो वैसे ही यहाँ भी सेम कहानी है, सन तो चला गया, पता नहीं तुमको कहाँ से दो मिनट तक और दिख रहा है सन। तो ये जितने भी फिनोमिना हैं, these are related to atmospheric refraction. अब आप इस बात को डाइजेस्ट करने में टाइम लगेगा, क्यों? क्योंकि दिखता बोलो मैम, मतलब जीवन में ऐसा हो गया है, आंखों देखी बातें भी नहीं माने, है ना। लोग कहते हैं वही बात मानो जो आपने अपनी आंखों से देखी हो, तो बोलोगे मैम ये तो हमने आंखों से ही देखा ही, इसमें भी धोखा हो गया, क्योंकि साइंस है भाई ये। तो अब इसमें क्या फिनोमेना चलेगा समझते जाओ। सबसे पहले जो है हम किसकी बात करते हैं बेटा, सनराइज की बात करते हैं। तो अगेन हम बना लेंगे हमारी धरती, अर्थ बना लेंगे हम, ठीक है। यहाँ पे हमने बनाया है अर्थ, अब यहाँ पे हम ले लेंगे सन। अब बात समझना बिल्कुल ध्यान से, क्या कहना चाह रही हूँ। एक्चुअल में क्या हुआ है, सन तो अभी यहाँ पे है, ये अर्थ है, ये अर्थ का मैं आपको बना के दिखाऊंगी होराइजन, और हो सके अगर डायग्राम बना लो तो बहुत अच्छा है, ताकि आपके लिए कहानी जो है और आसान हो जाए। मान लो ये होराइजन है, अब होराइ होराइजन के अभी सन कहाँ है बेटा, नीचे है। ये क्या है, ये अर्थ है, और ये क्या है, होराइजन है। होराइजन को अपन और जो है थोड़ा ऐसे बना लेते हैं, यहाँ पे मान लो डॉटेड लाइन से बताया है मैंने, ये होराइजन है, ठीक है। होराइजन के अभी नीचे है कौन, sun. So what happens is, again observer, पिछली बार तो राजू खड़ा था, इस बार कौन खड़ा है भाई, कोई भी इंसान खड़ा कर दो, ठीक है। इस बार जो है पिंकी मैडम खड़ी हैं, है ना, लड़की भी खड़ी कर देते हैं हम एक। ये खड़ी हैं, बिल्कुल सुबह उठ गई हैं टाइम पे योगा वोगा करने के लिए। अब सन की लाइट आ रही है यहाँ पे, सन की लाइट आई तो सीधी सीधी चली जाएगी, बिल्कुल नहीं, ये गलती नहीं कर सकते कभी भी हम, है ना, कि सीधी सीधी लाइट ले गए बेटा। ये यहाँ पे कौन आती है, एटमॉस्फेयर की लेयर। यहाँ पे कौन है, एटमॉस्फेयर की लेयर खड़ी है, बोल रही है अर्थ तक जाना है तो मुझसे होते हुए जाओ। तो फिर कैसे जाएगी, ये लेयर मैंने बनाई नहीं है लेकिन समझो भाई होती है। तो कैसा हो जाएगा, ये लाइट यहाँ पे गई और ये इसकी आंखों में आके क्या हो गई, बेंड हो गई। आंखों में आके बेंड हुई यानी क्या, पूरी एटमॉस्फेयर की लेयर से बेंड होती हुई गई है। मैंने इतना ज़्यादा इसलिए दिखाया है ताकि आपको क्लियर डिफरेंस समझ आए, बिकॉज लेयर्स ऑफ एटमॉस्फेयर बहुत सारी है, ऑप्टिकल डेंसिटीज चेंज हो रही हैं, तो उसके बाद लाइट जो है रिफ्रैक्ट हो जाएगी। Is it clear और नॉट? तो अब इसको क्या दिखेगा, इसको तो ऐसा दिखेगा ना, ये रे है, इसको पीछे खींच दो, इसको ऐसा लग रहा है कि सन जो है भाई वो तो यहाँ खड़ा है, यानी सूर्योदय हो चुका है, सन आ चुका है, है ना, इसने नमस्कार वगैरह सब कर लिया। मतलब एक्चुअल में ये जिसको नमस्कार कर रही थी वो सन है ही नहीं भाई, सन तो अभी नीचे है। तो ये जो है ये है रियल पोजीशन ये रियल पोजीशन है और ये है अपेरेंट पोजीशन। मुझे कभी कभार समझ नहीं आता है कि बच्चों को इसमें कंफ्यूजन आता क्या है, बताओ। इतना इजी टॉपिक है, रिफ्रैक्शन समझ चुके हो। यहाँ पे सिर्फ कौन आ गया बीच में, बना के ही बता देती हूँ। लो यार, लेयर है एटमॉस्फेयर की बेटा, ऐसे कोई खाली थोड़ी ना है, ये पूरी लेयर्स हैं एटमॉस्फेयर की। ऐसे ही मैंने लाइट बेंड नहीं करा दी है, है ना। इतनी सारी लेयर्स हैं, तो इन लेयर्स से रिफ्रैक्ट होती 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 मान लो ऐसी गई आंखों में, जिसका डायग्राम आपको डायरेक्टली ऐसे बना दिया जाता है, है कि नहीं। अब ये इसको एक्सटेंड कर दो पीछे, तो इनको लग रहा है कि यहाँ है sun, apparent position of the sun. तो ये कौन सा कॉन्सेप्ट हो गया? ये कॉन्सेप्ट हो गया एडवांस्ड सनराइज। और टाइम भी बेटा पूछ लिया जाता है, कितने मिनट? दो मिनट है, जितने मिनट में मैगी बन जाती है, दो मिनट की बात है ये। टू मिनट का एडवांस्ड सनराइज है, यानी सन अभी आया नहीं है ऊपर, लेकिन पहले ही दिख रहा है। कितने मिनट पहले? दो मिनट पहले। Is this concept clear और नॉट? ओके, ये समझ आया। तो एडवांस्ड सनराइज की बात पढ़ लेते हैं। देखो आपको बुक में ऐसे डायग्राम दिखाया जाता है, इसमें बढ़िया सा एटमॉस्फेयर इतना सारा देखो बना के रखा है इन्होंने, और यहाँ पे ऑब्जर्वर खड़ा है। ये है horizon. Now what is happening, ये ट्रू पोजीशन है या रियल पोजीशन जिसे हम कहते हैं। यहाँ से रे ऑफ लाइट देखो सीधी नहीं गई है, सीधी होती तो ऐसे चली जाती है। अब क्या हो रही है, बेंड होती होती जा रही है, बेंड होती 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 ऐसे पहुंची आंखों पे। अब ये बंदा जब आंखों से देख रहा है तो इसके लिए तो अपेरेंट पोजीशन यहाँ है। इसमें अलग वर्ड लिखे हैं, ट्रू पोजीशन, परसीव पोजीशन, ये सब सिनोनिम्स हैं, यानी पर्यायवाची हैं एक ही वर्ड के, so don't be confused. Is it clear? Let's read about it. The sun is visible to us about 2 minutes before the actual sunrise and about 2 minutes after the actual sunset because of atmospheric refraction. By actual sunrise, we mean the actual crossing of the horizon by the sun. Actual sunrise का मतलब क्या है? जब सन एक्चुअली किसे क्रॉस कर रहा है मैम? होराइजन। तो कभी भी डायग्राम अगर आ जाए या आपको बोर्ड्स की बात हो बनाना हो तो होराइजन बनाना मत भूलना। The actual and apparent positions of the sun with respect to the horizon is shown over here. Okay. The time difference between actual sunset and the apparent sunset is about 2 minutes. अब आ जाओ सनसेट पे। सनराइज तो आई होप वेरी क्लियर होगा, क्योंकि एक चीज समझ गए हो तो बेटा दूसरी समझने में कोई दिक्कत नहीं है। सनसेट का भी फिनोमेना जो है बहुत ही सिमिलर तरीके से फॉलो होता है। कैसे तो देखो, कैसे तो देखो, यहाँ भी यही बात है। अगर इसको मैं बता दूं ऊपर आने की जगह मैं कह दूं नीचे जा रहा है, तो बात तो वही है, ये ऑलरेडी नीचे पहुंच चुका है, इसको मैं डिलेड सनसेट कर दूं, बात एक ही है। अब मान लो सन जो है सेट हो रहा है, सन जो है सेट हो रहा है, जा रहा है अपने घर, हो गया उसका time. So now what will happen, same condition, sun already real में यहाँ पहुँच चुका है, फिर से लाइट जा रही है, कैसी होती हुई, बेंड होती हुई यूँ, बेंड होती हुई यूँ जा रही है लाइट, तो कैसी पोजीशन दिखेगी उसको, अगेन ऐसी दिखेगी। तो मतलब सन एक्चुअल में तो सेट हो चुका है, लेकिन अभी तक उसको जो है सुंदर सा सनसेट दिख रहा है। तो डिलेड सनसेट अगेन कितना होगा, 2 मिनट्स का। I hope it's very clear, बहुत ज़्यादा चेंजेस नहीं है डायग्राम में, वही बात है, लेकिन डिलेड सनसेट है। Okay, so the time difference between actual sunset and the apparent sunset is about 2 minutes. The apparent flattening of the sun's disk at sunrise and sunset is also due to the same phenomena. यानी आगे जो फिनोमेना देखोगे, जिसमें मैंने कहा बीच वगैरह या कहीं देखा हो, तो जब सन सेट और सनराइज होता है तब सन जो है ना चपटा दिखता है, पतला फ्लैट जैसे इलिप्टिकल शेप का, तो उसका भी सेम ही फिनोमेना है। Thus we gain about 4 minutes of additional daylight each day, यानी 4 दिन, इसको पॉजिटिवली लो तो 4 मिनट, दिन नहीं 4 मिनट हर दिन जो है हमारे पास ज़्यादा रोशनी है, समझो कि नहीं, 4 मिनट हर दिन में हमारे पास ज़्यादा रोशनी है। ओके, चलिए, I hope it's clear. Let's come to next topic that is related to atmospheric refraction. ये सब क्या है? ये सब atmospheric refraction के ही एग्जाम्पल्स हैं। Alright, sun appears oval, flattened at sunset and sunrise but appears circular at noon. ये क्या फिनोमेना है? तो सनराइज यानी सूर्योदय और सूर्य अस्त के टाइम जो है सन कैसा दिखता है बेटा? चपटा। होता कैसा है? स्फीयर शेप्ड का गोल दिखता है चपटा। और जब ठीक 12 बजते हैं, 12 को हम क्या कहते हैं? Noon, N O double N, noon का टाइम, यानी सर एकदम सन जो है खोपड़ी के ऊपर यानी अर्थ के एकदम ऊपर होता है, तब वो कैसा दिखता है? सर्कुलर, एकदम गोल। क्या फिनोमेना है? पढ़ते हैं ऐसे। At sunset and sunrise, the sun is near the horizon. The rays of light from the upper and lower edge of the sun bend unequally while traveling through the atmosphere. As a result of this phenomena, the sun appears oval or flattened. क्या कहानी है देखो, समझो। ओके, ये देखो यहाँ पे जो है आपको क्लियरली दिख रहा है, ये हमारा अर्थ है, ये होराइजन है, हाफ पार्ट दिखाया है, हेमिस्फीयर है, ये होराइजन है, ये लेयर ऑफ एटमॉस्फेयर है। ठीक है भाई, अब ये जो है एक्चुअल में बेटा सन है, ये हमारा मस्त गोल गोल सन है। व्हाट इज हैपनिंग, ये व्यूअर्स हैं, हमारी आँखों से जो दिख रहा है, कहानी क्या होती है सन का, देखो कोई भी सर्कल है जैसे, तो ये इसके ऊपर का पार्ट है, इसके नीचे का पार्ट है, तो लाइट की रे ऊपर से भी आ रही है और नीचे से भी। तो एक बात बताओ, जो मैंने आपको ऑलरेडी कहा, एटमॉस्फेयर भी यूनिफॉर्म नहीं है, तो ये दोनों लाइट रे जहाँ से ट्रैवल करेगी वो भी यूनिफॉर्म नहीं होगी, अनइक्वली। मान लो किसी को ये वाला रिफ्रैक्शन मिला, किसी को ये वाला रिफ्रैक्शन, तो ऐसे जब ये आएँगी ना आईज पे, तो कैसा अपीयर होगा? ऐसा अपीयर होगा कि सन जो है चपटा हो चुका है। क्लियरली देखो, क्लियरली देखो क्या दिख रहा है, एक्चुअल में तो सन यहाँ है, एक्चुअल में तो सन यहाँ है, लाइट रेज जा रही थी ऐसे, और उसके बाद एक ऐसी हो गई, बेंड हो गई। बेंड इस तरह से हुई है कुछ कि जब हमने पीछे एक्सटेंड किया तो सन ऐसा दिख रहा है। ये कैसा शेप है बेटा? इलिप्टिकल कहते हैं हम, या फिर फ्लैट, चपटा, यानी यूँ दिखना चाहिए था गोल, लेकिन ऐसा दिख रहा है चपटा। तो ये फिनोमेना किसकी वजह से है? Again it is due to atmospheric refraction. दोनों टाइम ही होगा, सनराइज के टाइम भी, सनसेट के टाइम भी, तो बहुत कोई डिफरेंस नहीं है इसमें डायग्राम्स में, ठीक है। अब आ जाओ, अब किसकी बात है? नून की बात करते हैं। नून इंपॉर्टेंट है समझने के लिए। देखो एट नून व्हाट हैपेंस, जैसे मान लो ये जो है हमारा अर्थ है, ठीक है, अर्थ का मैं इतना इतना पार्ट बनाती हूँ, है ना, हेमिस्फीयर, ये ऊपर अर्थ है हमारा, ठीक है, इतने गोले को अपन अंदर रखते हैं, और सन जो है बेटा आ चुका है यहाँ पे, गोल गोल सन लेके आती हूँ मैं क्योंकि गोल दिख रहा है, ठीक है। ऑलराइट, सो व्हाट हैपेंस, ये कौन सा टाइम है? एट नून, एट नून यानी सन जब एकदम ऊपर होता है, ये है अर्थ, ये ऊपर हो गया एटमॉस्फेयर की लेयर, और ये है sun. So now what is happening, यहाँ पे मान लो ऑब्जर्वर है, ठीक है, यहाँ पे ऑब्जर्वर है। अब मैं खड़ी हो जाती हूँ, मुझे भी ऑब्जर्व करना है भाई, तो मैं खड़ी हूँ, तो मैंने देखा भाई कि सन की रेज यहाँ से आ रही हैं, कोई भी एटमॉस्फेयर हो, बोलो मैम अब कहाँ गया आपका एटमॉस्फेयर, अब कहाँ गया आपका एटमॉस्फेयर, तो ज़रा याद करिए रिफ्रैक्शन में ये क्या हो जाएगी, यहाँ से लाइट रे आ रही है तो ये क्या हो गई बेटा, नॉर्मल हो गई, है कि नहीं, ये क्या हो गई, नॉर्मल। तो नॉर्मल से होते हुए, नॉर्मल से होते हुए यानी जो एंगल ये बना रहा है 90 डिग्री का, तब जो है कोई भी लाइट रे रिफ्रैक्ट नहीं होती है। कुछ याद आया कि नहीं? अरे ये सरफेस ले लो, ठीक है, यहाँ से इंसिडेंट रे आई है, यहाँ से रिफ्रैक्ट हुई है। अगर इंसिडेंट रे जो है नॉर्मल से ऐसे आई है, बिल्कुल ऐसे आई है इंसिडेंट रे, तो वो वहीं के वहीं जो है सीधी की सीधी निकल जाएगी। इज इट क्लियर? बोलो मैम ये तो आपने रिफ्लेक्शन दिखा दिया है, रिफ्रैक्शन बताना है, यानी ऐसे आ रही है तो ऐसे जाएगी, ठीक है। Although on the other hand अगर नॉर्मल से लाइट रे, ये नॉर्मल है, नॉर्मल से लाइट रे अगर आई है तो वो सीधी की सीधी पास कर जाएगी। ये रूल में भी पढ़ाया था मैंने, पहले रिफ्लेक्शन दिखा दिया, कोई बात नहीं, रिफ्रैक्शन की बात कर रही हूँ मैं, रिफ्रैक्शन की बात है। इज इट क्लियर? तो अब जब सन एकदम ऊपर होगा, सर के बिल्कुल ऊपर, तो क्या होता है, नून में धूप भी कितनी लगती है भाई, बिल्कुल सीधी आ रही है, बिल्कुल बिना रिफ्रैक्ट होके, एकदम सीधी की सीधी, तो कोई डिविएशन नहीं दिख रहा है। और सन कैसा दिखता है, एकदम बिल्कुल ही क्या दिखता है, सर्कुलर। कैसा दिखेगा बेटा, शेप में दिखेगा circular, no refraction, no refraction, ये बात याद रखना, इस केस में no refraction. Okay, is it clear और नॉट? ये बात समझ आई?
So at noon the sun is overhead, the rays of light from the sun enter the atmosphere normally and hence they do not bend at all while passing through the atmosphere. Therefore, the sun appears circular at noon. तो ये आपको दिख रहा है नज़ारा, सर्कुलर है नून में, और देखो जैसे ही सनसेट हो रहा है कैसा बेटा देखो इलिप्टिकल शेप का हो गया, चपटे शेप का हो गया। तो ये अब जब नेक्स्ट टाइम ऑब्जर्व करोगे तो इसी फिनोमेना को याद करना। ओके, चलिए इसी के साथ ख़त्म होता है हमारा atmospheric refraction. आई होप आप सभी के डाउट्स क्लियर हो गए होंगे, और वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताओ। तब तक मैं आपको गाइड कर देती हूँ हमारी वेबसाइट Magnet Brains के लिए। मैं बता दूँ ये इंडिया का नंबर वन प्लेटफॉर्म है जहाँ आपको मिलती है हंड्रेड परसेंट फ्री एजुकेशन और एकदम क्वालिटी एजुकेशन। तो आप वेबसाइट कैसे एक्सप्लोर कर सकते हो, टाइप करना magnet brains डॉट कॉम, एक ऐसा पेज खुलाएगा। Left side you can explore courses, English Hindi दोनों लैंग्वेजेस में है। केजी से लेकर ट्वेल्थ तक ओलंपियाड्स, सभी तरह के कॉम्पिटिटिव्स की तैयारी हम कराते हैं। तो आप सिलेक्ट करना ओलंपियाड, कौन सी क्लास में हो, class 10th में हो जैसे, तो class 10th पे क्लिक करो। बाकी टीचर्स के भी आपको बेहतरीन वीडियो मिलेंगे। Now for physics you can click on, यहाँ आपको दिखेगा Palak Rakhyani nso physics, watch now पे क्लिक करना भाई। वॉच नाउ पे एक प्लेलिस्ट खुल जाएगी। ये प्लेलिस्ट सिर्फ आपके लिए बनी है, बिल्कुल सीक्वेंस में सारे वीडियो सारे लेक्चर्स अरेंज्ड हैं चैप्टर वाइज एमसीक्यू वाइज, तो उनको आप देख सकते हो, अपने जो है टॉपिक्स को रिवाइज कर लो, ठीक है। एंड इस वीडियो के लिए मैंने बता दिया है, पसंद आया हो तो कमेंट करके ज़रूर बताना, लाइक सब्सक्राइब शेयर भी करना। See you all in the next session, till then good bye.